Hello friends, cook with Sonam में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए चना दाल और loukirecipe लेकर आई हूँ, जिसको कि आप बिना मसालों के बेहद आसानी से बना सकते हैं। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये एक लौकी ली है, करीब आधा किलो वज़न में 500 ग्राम लौकी है। इसको मैंने धोकर अच्छे से काट लिया है, छील कर, और यहाँ पर मैंने 200 ग्राम ही चने की दाल ली है और इसको कुकर में डाल के अच्छे से वॉश कर लिया है। और यहाँ पर जो लौकी काट कर मैंने रखी है उसको कुकर में ऐड कर लूँगी। तो यहाँ पर ऐड करने के बाद मैं इसमें दो गिलास पानी ऐड करूँगी और इसमें बेहद कम मसालों का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच का लाल मिर्च का पाउडर और एक पिंच काली मिर्च का पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल के कुकर में ढक्कन लगा के इसको चार से पाँच सीटी आने तक हम पकाएँगे। स्लो मीडियम फ्लेम रखेंगे, हाई फ्लेम पे सीटी नहीं लगाएँगे। तो ये दाल और लौकी जो है ना वो दोनों अच्छे से गल जाएँगी, पक जाएँगी। और ये देखिए जो सब्जी और दाल है वो दोनों ही पक चुकी है। तो इसको मैं चेक कर लूँगी और इसको चमचे की सहायता से इस तरह से दबाते हुए चलाएँगे ताकि थोड़ी आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। यहाँ पर कढ़ाई मैंने पहले से ही गर्म कर ली थी, तो इसमें मैंने दो चम्मच के करीब मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है। और इसमें मैंने ये काली वाली जो सरसों होती है वो डाली है एक चम्मच, और एक चम्मच जीरा और हरी मिर्च और लहसुन को कट करके पहले से रख लिया था, उसको मैंने तड़के में इस्तेमाल किया है। और जो प्याज है वो एक मीडियम साइज़ की प्याज कट करके ऑलरेडी रखी थी, उसको भी मैंने यहाँ पर ऐड किया है। इन सबको आपस में मिक्स करके भून लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक हम प्याज को भूनेंगे। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी होती है क्योंकि लौकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। और ये साथ ही मैंने यहाँ पर एक चुटकी नमक डाला है। और ये टमाटर एक एकदम छोटा साइज़ का टमाटर था वो ऐड किया है। अगर आपको ज़्यादा टमाटर पसंद है तो आप बड़ा भी ले सकते हैं। और इसको भी थोड़ा एक मिनट के करीब इसको भून के फिर इसमें जो दाल हमने बना कर रखी है ना उसको ऐड कर देंगे। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, खाने में भी टेस्टी है और हेल्दी भी है। तो इसको मिला के हम पा, पाँच मिनट के लिए इसको ढक्कन लगा के ढक के पकाएँगे ताकि जो दाल और लौकी वो आपस में अच्छे से मिक्सअप हो जाए और जो ये तड़के का जो फ्लेवर है ना वो भी अच्छे से इसमें एब्जॉर्ब हो जाए। तो यहाँ पर देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और जो सब्जी है वो हमारी बन के रेडी है। तो इसे सर्व कर लिया है मैंने। इसमें ऊपर से घी डालेंगे ना तो इसका जो टेस्ट है ना वो दो गुना और बढ़ जाएगा।
आप इसको चावल के साथ, रोटी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। मिलती हूँ एक नेक्स्ट रेसिपी में। Thank you.